हेलो दोस्तों, हिंदुस्तान यूनिलीवर के बारे में बात करेंगे। लार्ज कैप कंपनी है, क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आने वाले हैं और साथ साथ में डिविडेंड के बारे में भी घोषणा होने वाली है। तो बिजनेस को समझेंगे इस वीडियो में, जहां हम प्रीव्यू कर रहे हैं HUL के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले आप नोट करके रखिए, अक्टूबर 23 जिस दिन हिंदुस्तान यूनिलीवर HUL के रिजल्ट्स आने वाले हैं और साथ साथ में डिविडेंड का भी यहां पर अनाउंसमेंट होने वाला है। और कंपनी ने जो भी डिविडेंड आएगा, ये इंटरिम डिविडेंड आने वाला है। जनरली साल में दो बार डिविडेंड आता है, तो ये पहला इंटरिम डिविडेंड है। नवंबर 6 इसकी रिकॉर्ड डेट भी कंपनी ने अभी घोषित कर दी है। दोस्तों ये डिविडेंड हिस्ट्री है, आप ब्रीफ में देख सकते हैं कि साल में दो बार डिविडेंड आता है। पहला जो आप Q2 का रिजल्ट है उसके बाद, जैसे इस बार भी अभी Q2 का ही रिजल्ट आ रहा है, तो लास्ट ईयर जैसे Q2 के रिजल्ट के बाद जो डिविडेंड आया था कितना, एटीन रुपीज का डिविडेंड था। और फिर जब फाइनल डिविडेंड जो आता है वो Q4 या जो फाइनल रिजल्ट्स आते हैं अप्रैल मई के महीने में तब आता है, तो कितना था, ट्वेंटी फोर रुपीज का था। तो पूरे साल में फोर्टी टू रुपीज का डिविडेंड हो रहा है, जो हम लास्ट फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं, तो दो बार डिविडेंड है। उससे पहले वाले साल में देखेंगे अगेन दो बार डिविडेंड था, तो टोटल थर्टी नाइन रुपीज का डिविडेंड था। दोस्तों इस बार देखते हैं कि क्या डिविडेंड बढ़ रहा है या वही लेवल पर रह रहा है। आपका क्या एक्सपेक्टेशन है जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब बात करते हैं डिविडेंड पे आउट की। इसका मतलब क्या है कि कंपनी जितना कमाती है, फॉर एग्जांपल कंपनी हंड्रेड रुपीज कमाती है, तो उसमें से कितना वो अपने शेयर होल्डर्स के साथ एज ए डिविडेंड वो डिविडेंड पे करती है। तो लास्ट थ्री इयर्स का अगर आप डेटा देखेंगे तो 90 या उससे ज्यादा है, मतलब कंपनी हंड्रेड रुपीज कमा रही है लेकिन 90 परसेंट से ज्यादा वो एज डिविडेंड वो अपने शेयर होल्डर्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, जो कि ये दर्शा रहा है कि कंपनी का जो बिजनेस है वो कैश जनरेटिंग बिजनेस है और जो भी प्रॉफिट्स हैं वो डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स के साथ डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। दोस्तों अब आते हैं बिजनेस के ऊपर। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, आप हमारा Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। वहां पर आपको म्यूचुअल फंड रिलेटेड बहुत सारी एनालिसिस मिलेगी, बहुत सारे लेटेस्ट म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियोज मैंने वहां पर शेयर करना शुरू किया है और साथ-साथ में रेगुलर मैं वहां पर पर्सनल फाइनेंस और बिजनेस लर्निंग रिलेटेड कंटेंट और बहुत सारी इंफॉर्मेशन रेगुलरली वहां पर शेयर करता रहता हूं। पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड हो सकता है या फिर गोल प्लानिंग या फिर रिटायरमेंट प्लानिंग रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। दोस्तों चलिए अब मेन पॉइंट पे आते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर, बहुत सारे आइकॉनिक ब्रांड हिंदुस्तान यूनिलीवर के पास में है, जैसे डव, लैक्मे, रिन, फिर Lifebuoy, Red Label, Horlicks, Glow and Lovely, Lux, फिर लिप्टन, लिरिल। तो ये सब कुछ बड़े ब्रांड्स हैं जो हिंदुस्तान यूनिलीवर ओन करती है और मैक्सिमम जो घर है उसमें कोई ना कोई जो HUL का ब्रांड है वो जरूर चलता ही होगा।
अब किस तरीके से उनका ग्रोथ का स्ट्रेटेजी है, पहला तो ब्रांड सुपीरियरिटी, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स घर घर में जाने जाते हैं। दूसरा प्रीमियमाइजेशन, प्रीमियमाइजेशन को समझाता हूं। फॉर एग्जांपल एक लाइफ बॉय है, सिंपल एक सोप है, लेकिन दूसरी जगह में डव है। अब डव एक प्रीमियम हो गया, लाइफ बॉय से डव का प्राइस ज्यादा रहेगा क्योंकि कुछ एडेड बेनिफिट्स यहां पर होते हैं, थोड़ा मॉइस्चराइजर जैसा भी यहां पर कंपोनेंट होता है, ये ब्यूटी बार जैसा हो गया, स्किन को ड्राई नहीं करता है, तो इसका जो प्राइस पॉइंट है वो ज्यादा होता है। तो अभी मार्केट में प्रीमियमाइजेशन या प्रीमियम प्रोडक्ट्स जो है वो ज्यादा चल रहे हैं और जो लो एंड के जो प्रोडक्ट्स हैं वो उतना ज्यादा नहीं चल रहे हैं, और प्रीमियम प्रोडक्ट में जो कंपनीज हैं उनको ज्यादा मार्जिन भी मिल सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हाई ग्रोथ स्पेस पे अपना पोर्टफोलियो को रीशेप कर रहे हैं और भविष्य के जो चैनल्स हैं वहां पर वो ग्रोथ कर रहे हैं। अब देखिए HUL का बिजनेस और उसके जो मार्जिन्स हैं उसको अगर कोई एक चीज इंपैक्ट करेगी तो वो है महंगाई। अच्छा, अब ये किसकी महंगाई? वो महंगाई है रॉ मटेरियल की। देखिए इतने सारे ब्रांड्स की हमने बात की, तो इन ब्रांड्स को या जो प्रोडक्ट्स को जब हमको बनाना है, मतलब HUL को जब बनाना है तो उनको कुछ रॉ मटेरियल चाहिए। तो मेन रॉ मटेरियल क्या हो सकते हैं? Crude oil, soda ash, palm oil, skimmed milk या चाय, तो ये सब कुछ एग्जांपल है। आप 2022 में देखेंगे अचानक से महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, खासकर यूक्रेन रशिया की जो लड़ाई हुई थी उसके बाद में। लेकिन पिछले दो साल में जो रॉ मटेरियल के प्राइस हैं वो थोड़ा कम हुए हैं। आप देखिए दो साल का जून क्वार्टर और जून 2024 का क्वार्टर में आप देखिए मैक्सिमम चाय को छोड़कर सब रॉ मटेरियल के प्राइस कम हुए हैं। अब ये अच्छा क्यों हो जाता है? क्योंकि इससे मार्जिन भी जो है थोड़ा सा इंक्रीज हो सकते हैं, पहली चीज। और दूसरा एक और चीज यहाँ पॉजिटिव हो सकता है कि जो कुछ प्राइजेस जो उन्होंने उस समय में बढ़ाए हो प्रोडक्ट के, वो फिर से थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं और थोड़ा बहुत उन्होंने कुछ प्रोडक्ट में यहाँ पर प्राइस को भी रिवीजन किया हुआ है। अब HUL में एक जो चीज है वो है जैसे सेल्स का डेटा, तो यहाँ पर ग्रोथ टू परसेंट ही है। अब Q2 के रिजल्ट में पता चलेगा कि वो अब क्या सेल्स के नंबर यहाँ पर आ रहे हैं। मार्जिन आप देखेंगे स्टीडी 23 24 के बीच में ही हमको देखने को मिल रहा है। रिजल्ट आएंगे तो हमको मार्जिन पर और ज्यादा पता चलेगा, प्रॉफिट्स पर भी पता चलेगा। बट आप देख सकते हैं कि रेवेन्यू प्रॉफिट्स 2-3 परसेंट से ही ग्रो कर रहे हैं। अब यहां पर क्या नए ट्रेंड आ रहे हैं वो देखना इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब अलग-अलग सेगमेंट्स हैं, जैसे होम केयर, जैसे कंफर्ट एज एन एग्जांपल है, 20% मार्जिन वाला है और रेवेन्यू 5675 करोड़ ये लेकर आ रहा है। कौन? होम केयर का सेगमेंट। ब्यूटी एंड वेलबींग वाला जो सेगमेंट है वो 31% हाई मार्जिन है, रेवेन्यू थोड़ा सा यहां कम है। पर्सनल केयर सबसे कम यहां पर रेवेन्यू लेके आ रहा है और मार्जिन यहां पर सबसे कम हमको देखने को मिल रहा है। फिर फूड एंड रिफ्रेशमेंट, यहां पर रेवेन्यू ठीक ठाक है, मार्जिन 19% के आसपास में। तो आप ऐसा मान सकते हैं सबसे ज्यादा रेवेन्यू होम केयर के जो वर्टिकल है वहां पर आ रहा है, लेकिन मार्जिन सबसे ज्यादा ब्यूटी एंड वेलबींग वाला जो सेगमेंट है वहां पर आ रहा है दोस्तों। तो ये कुछ बिजनेस इंसाइट्स आप देख सकते हैं। तो लास्ट में जब रिजल्ट आएगा तो रूरल रिकवरी सिग्नल को देखना है। मास सेगमेंट में रिकवरी थोड़ी स्लो हुई है, उसको देखना है कि क्या वहां पर रिकवरी हो रही है या नहीं, एबिटा मार्जिन क्या बढ़ रहे हैं या नहीं वो देखना है। और चूंकि एड स्पेंड बहुत ज्यादा हुए हैं, रॉयल्टी भी है, तो मार्जिन पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है Q2 के रिजल्ट में वो देखना रहेगा। लास्ट में वैल्यूएशन पर बात कर लेते हैं। पी रेशियो 63 का एक नजर में देखेंगे तो आपको थोड़ा महंगा नजर में आएगा, लेकिन हिस्टोरिकली अगर आप देखेंगे तो कुछ ऐसा ही मार्जिन उनका रहा है। मीडियन पी, मैं कुछ एक रैंडम कोई भी एक डेट ले लेता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल 2015 जून, आप देखिए 48 के पास में हमको देखने को मिला था। कम से कम मार्जिन हमको कब 42 के पास में दिसंबर 2016 में देखने को मिला है। लेकिन आप देखिए 2017 के दिसंबर में 66 का मार्जिन है, 19 20 उस समय में भी मार्जिन हमको 60 के ऊपर ही देखने को मिला है, जो अभी भी दिख रहा है। लास्ट तीन ईयर की अगर हम बात करते हैं तो भी आप देखिए 60 के आसपास मार्जिन। तो अभी हिस्टोरिकल लेवल के आसपास या थोड़ा ज्यादा वैल्यूएशन में HUL का जो बिजनेस है हमको देखने को मिल रहा है दोस्तों। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको business analysis में हेल्प हुई होगी, आपको समझ में आया होगा HUL के बिजनेस के बारे में, ब्रांड्स के बारे में। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा early financial AZadi, जहां पर लर्निंग पर हमारा फोकस रहता है। Thank you दोस्तों।